कि तो गूड मॉर्निंग एवरिवन चले स्टार्ट करते हैं लॉगरिदम जहां पर मैं यह कह सकता हूं कि फॉर एनी पॉजिटिव इन पॉजिटिव नंबर ए डैट मेंस ए ग्रेटर देन जीरो वी है एड टू दी पावर एक सिक्वर्स तो एनी नंबर इन लेट से मैंने मा को क्यूं लिया आपका question यह arise हो सकता है कि why we take a is positive here a को मैंने Ñ की नहीं लिया ठीक है तो अगर लेट से मैंने x को या a को negative number को ही मान लिया let's say मैंने minus 1 ही मान लिया guys मैंने minus 1 मान लिया a का value negative मान लिया और इस x की value को मैंने half मान लिया x की value को half मान लिया तो आपको मिलेगा minus 1 to the power half minus 1 to the power half का meaning होगा कि this is the square root of minus 1 और यह square root of minus 1 जो होगा वो imaginary number हो जाता है guys क्या हो जाता है imaginary number हो जाता है and that imaginary number is not a real one so हम लोग calculation सिर्फ और सिर्फ real number का पढ़ रहे हैं एक बार फिर से मैं बोल देता हूं कि मैंने लिया था कि कोई positive integer a के लिए किसी positive integer a के लिए हमें ये एक relation मिलता है हमें क्या मिलता है ये एक relation मिलेगा क्या मिलेगा कि मैं उस number का कुछ power करूँगा कैसा power करूँगा variable power यानि कि कुछ भी power करने जा रहा हूं x क्या है कोई भी real number है तो मुझे कुछ number मिलेगा guys ठीक है कुछ number मिलेगा ठीक है यानि कि कि किसी भी number का कुछ power रखते हो तो कोई number आपको मिलता है न और वो number real होने के लिए आपको ये यानि कि ये ऐसा power लेना पड़ेगा जो real number का output दे तो अगर मैं a को negative ले लेता हूं या कोई भी negative number ले लेता हूं और उसका power 1 by 2 कर दूँगा या 1 by 4 कर दूँगा यानि कि 1 by even power कर दूँगा तो मुझे वो number defined नहीं मिलेगा imaginary number मिल जाएगा guys ठीक है इसलिए मैंने a को यहाँ पर positive लिया हुआ है ताकि मैं उसका power कुछ भी करूं मुझे वो real number ही output दे clear है क्या यह statement सभी को कि why we take a positive here just write yes or no in the chat section everyone मैंने a को क्यों यहाँ पर positive लिया हुआ है क्या यह statement clear हुआ बहुत अच्छे है चलिए तो हमने a को इतना लिख दिया अब देखे मैं यहाँ पर क्या बलूँगा इस n या a को मैं base बोलता हूं a को क्या बोलता हूं a को base बोलता हूं ठीक है गाइस और इस n को result बोलता हूं ठीक है result और यह एक्स को पावर बोलेंगे एक्स इस पावर यह index भी यह exponent भी बोलते हैं लोग exponent यह standard नेम होगा इसका ठीक है यह exponent और इस फॉर्म को बोलेंगे exponential form and this form is called exponential form इस फॉर्म को क्या बोलेंगे हम लोग exponential form तो थोड़ा सा नाम भी जानते रहिए exponential form ठीक है अब मुझे यहां पर अगर इस एक्स की वैल्लू को अगर फाइंड आउट करना होता है नाओ मैं चाहता हूं कि इस एक्स की वैल्लू को फाइंड आउट कर दू तो लॉगरीदम एक ऐसी वैल्लू होती है लॉगरीदम यह कहता है कि अगर मैं यहां पर टेकिंग टेकिंग लॉगरीदम लॉगरीदम तो दबेस तो दबेस देखे बहुत ही एक्स्प्लेण करके मैं ले जा रहा हूं मैं डिरेक्टली आंसर नहीं लिख रहा हूं मैंने ठीक है एन को क्या एन इस दर रिजल्ट आप्टेंड बाई डिस वेल्यू ठीक है तो एन कोई पॉजिटिव नंबर होगा गाइस ठीक है एन इस एन पॉजिटिव यहां पर लोगरिद्म लेने जा रहा हूं तो टेकिंग लोगरिद्म टुद बेस ए कि ड़िभी इस ए ओन बोट लोगरिद्म लेने जा रहा हूं तो अगर लोगरिद्म लें लूँगा मैं तो देखे एकस पॉन अब देखेंगेब लोगरिद्म का रूल आता है की इन जो है हमारा लोगरिद्म जो है एक ऐसा फंक्षण होगा जो इस बेस को बाहर कर क्या कर देगा इस पावर को बाहर कर देगा तो पावर को बाहर कर दिया मैंने और लॉग ओफ ए टुदी बेस ए हो जाएगा गाइस और यहां पर लॉग ओफ लॉग में कोई भी क्वांटिटी यहां पर और उसका बेस दोनों सेम होता है तो वैलू वन हो जाती है गाइस वैलू कितनी हो जाती है वन हो जाती है डैरेक्ली लोग लोगरिजम को लिखते हैं कि अगर ए का पावर एक्स इक्वल्स टू एन हुआ तो लॉग जो होता है यह कि एक्स की वैलू जो होती है लॉग एन टुदी बेस ए होता है ठीक है तो विकेन राइट कि हमारे पास एक्स जो मिलेगा एक्स इस इक्वल्स टू लॉग एन टुदी बेस ए शिंपली इस वन यह मिल जाता है यानि कि मैं एक साथ अगर लिख हूं इसको अगर मैं एक साथ अगर इसको लिखता हूं तो मैं ऐसे भी लिख सकता हूं कि let's say मेरे पास यह form है एक का power x equals to n है तो मैं लिख सकता हूं कि this implies this implies मुझे x की जो value मिलेगी वह मिलेगा log of n to the base a ठीक है यानि कि यह वाला number अगर मुझे find out करना होगा कौन सा यह power वाला number find out करना होगा मुझे तो मैं बोलूंगा कि उसकी value जो है log n आएगी log n जिसका base कितना होगा in a होगा ठीक है तो यह statement कि लिए रहे क्या सभी को just write yes or no और इसी को मैं बोलूंगा logarithm function logarithm of n to the base a क्या मैं बोलूंगा कि यहां पर एक्स जो मुझे मिलेगा वह logarithm of n मिलेगा जिसका बेस कितना होगा यह होगा जिसका बेस कितना होगा यह होगा ठीक है तो पहले मैं क्या करता हूं log के types आपको आपको समझा देता हूं दिन log के में डिटेल में discussion करेंगे ठीक है logarithm जो function होता है दो टाइपस होते हैं टू टाइपस अफ लॉगरिद्म टू टाइपस और देखे यही जो होता है इसको मैं लिख दूँ यही जो मुझे एक्स की वैलू मिला वह logarithm logarithmic form है ठीक है logarithmic लोगरिद्मिक फॉर्म ठीक है तो दोनों फॉर्म आपने देख लिए एक देख लिए exponential फॉर्म दूसरा लिख दिया logarithmic फॉर्म चलिए इसके पहले मैं एक दो कुश्चन यहां से करवा लेता हूं लेट से मैंने बोला कि मैंने कुश्चन आप से किया राइट है राइट है दे एक्सपोनिंशियल फॉर्म ऑफ राइट दे एक्सपोनिंशियल अच्छा अच्छा एक लड़का गैलेक्सी और जीवनी नेम से है वह अपने आपको रिनेम कर ले गैलेक्सी एट्वेंटी और जीवनी एस टेन अपने आपको रिनेम कर लिजे दोनों लोग ठीक है विल नॉट वेस्ट आवर टाइम ऑन दीज दीज थीज ठीक है तो ट्राइट कर लिजे कि इसी से आपकी अटेंडेंस लगती है तो रिनेम यॉर्सेल्फ गाइज चलिए तो राइट यहां पहरल डिटल लॉगरिधमिक फॉर्म में लिक्ता हूं या कुछ walk आलिए टॉट में अपको क्या करना है कि उसको लोगरिधमिक फॉर्म में करना है तो चलिए मैं सबसे पहले लिखता हूं कर ऐंत weirdest में लॉग ऑं log of 81 to the base 3 इसको कैसे लिखेंगे दूसरा exponential form में लिखिए आप ठीक है यह logarithmic form में हमने लिखा हुआ है log of log of 1 by 49 log of 1 by 49 to the base 7 इन दोनों का exponential form लिखके दिखाए तो गाइस सभी लोग राइट दे exponential form आफ देखे मैंने यह वाला form आपके सामने लिखा हुआ है यह आप टू आप्टेन दीज फॉर्म एक्सपोनेंसियल फॉर्म वैल्यू मैंने नहीं पूछा हर्स मैं वैल्यू नहीं पूछना चाहरा हूं मैं आपसे पूछना चाहरा हूं कि इसका एक्सपोनेंसियल फॉर्म क्या होगा गाइस तो मैं यह भी पहले लिख देता हूं कि यह जो है इसकी वैलू 4 के बराबर होगी तो मुझे सबसे पहले क्या करना पड़ता इसकी वैलू लिखनी पड़ती ठीक है इसके वैलू लिखनी पड़ती गुड लेकिन आपको यह समझना चाहिए था कि हमें क्या करना पड़ता उसका वैलू लिखना पड़ता सबसे पहले ठीक है हम कैसे लिखते उसकी वैलू लिखने के बाद तो इसकी वैलू 4 हो जाती विकाज हमने बोला न कि लॉग ऑफ 81 निकालना है आपको ठीक है तो पावर को बाहर कर देता है और हमने बेस थरी लिया था तो आपको समझना चाहिए था कि यह लॉग ऑफ 3 का पावर 4 है और तो यह 4 बाहर आ जाता तो मैं इसको ऐसे लिखूंगा बहुत अच्छे सभी ल 3 जो है उस साइड बेस में चला जाएगा और वो 4 पावर में रहेगा तो 81 इक्वर सु 3 तुदी पावर 4 और यहां पर मैं लिख सकता हूं कि 1 बाई 49 1 बाई 49 इक्वर स्टू 7 तुदी पावर माइनस 2 ठीक है और आई थिंग बहुत लोगों ने सही आंसर भी दिया हुआ है ठीक है तो यह एक्स्पोनिंशिल फॉर्म हो गया यह आपको लिखने आ रहा है चलिए दूसरा मैं आपको कह रहा हूं कि लोगरिद्मिक फॉर्म लि राइट इन लोगरिद्मिक लोगरिद्मिक फॉर्म लोगरिद्मिक फॉर्म में आपको लिखना है ठीक है तो आपके पास दिया हुआ है लेट से पहला मैंने लिया 1 9 to the power 3 by 2 equals to 27 and second one is second one is 8 to the power minus 2 equals to 1 by 64 ठीक है इन दोनों का एक लोगरिद्मिक फॉर्म लिखे तो गाइस आप लो कि अच्छे हैं अच्छे है अच्छे है अच्छे है का सभी हर्स का सभी है अच्छे अच्छे हैं आज 2 रिपलाई बहुत अच्छे कर रहे हो इसके पहले नहीं आ रहे था है हर्स का भी आंसर आग्या हर्स ने दो दो पार आच्छी अंच्छ बहुत अच्छे अंशु बाला आपको आंसर नहीं वैसे एक्जैक्ट वैलू नहीं लॉगरिद्म तो आया है नहीं आपके आंसर में गुल्शन 27 तो यह थ्री बाइट टू की वैलू लिखने चाहिए थे आई तिंग देखें क्या करना है आपको कुछ ज्यादा दिमाग इसक लॉगरिद्मिक फॉर्म क्या होगा तो देखें यहां पर लिखा हुआ था एक्सपोनिंस्यल फॉर्म दिया हुआ है यहिए कि मुझे अगर यह पावर चाहिए तो मैं लॉग ए लिखूंगा बेस वाला का बेस हो जाएगा तो मुझे पावर 3 वाइट तू अगर चाहिए ह तो मैं लिखोंगा कि 3 by 2 equals to log of 27 जिसका बेस जो होगा 9 होगा बेस कितना होगा 9 होगा गाइस और यहां पर मैं पावर कितना है माइनस 2 है तो माइनस 2 की वहलू लिखोंगा कि माइनस 2 equals to this should be log of 164 sorry 1 by 64 and the base is 8 ठीक है बेस कितना होगा 8 होगा तो log 162 base 8 equals to minus 2 बहुत अच्छे तो बहुत लोगों ने सही answer दिया है स्रेयांस का answer सही है सनी का answer सही है और और उपर में जितने री चैट्स चलेगे हैं उन सब के आंसर से हम विवेक का सैट डाउट है हम विवेक बताइए इसमें यह समझ नहीं है सर जो पीशिवा कोशन था उसको दीख लाईएगा सारे यहां पर उल्टा था यहां पर देखे इस यह जो मैंने बॉक्स में लिया ह हुआ है उसको ध्यान से यहां पर मैंने लोगरिध्यम म warto लिया हुआ है लोगरिध्यद मोला कर अगर मुझे है हैं कौन से 81 है तो मैं ऑलने कि 81 की वहलनू जो होगा यहां का जह बेस है वह इसका बेस चला जाएगा जो ड़िण और ने साइड मेंध नमबर तो 81 की वैलू जो बेस यहां पर है वो राइट हैंड साइड में इसका बेस बन जाएगा तो मैं लिखोंगा कि 81 की वैलू 3 टू दी पावर 4 हो जाएगा उसी तरह यहां पर एन के प्लेस पर 1 by 49 है तो आइकन राइट कि 1 बई 49 इकवल्स टू यह सेवेंड जो लॉक का बेस है वो राइट हैंड साइड में जाकर इस नंबर माइनस टू का बेस हो जाएगा तो वी के राइट की 7 टूदी पावर माइनस 2 हो जाएगा ठीक है अब कि लिए रहे क्या जो होगी वो राइट हैंड साइड में जो नंबर है उसमें लॉग लगा देंगे और जो उसका बेस होगा जो इस नंबर का बेस है जो एक्स का बेस है वही उसका लॉग का बेस हो जाएगा तो यहां पर मैं बोल सकते ही पावर 3 by 2 इक्वल्स टू लॉग ऑफ 27 और इस 27 का बेस कितना होगा जो यह वाला बेस है नाइन और फिर उसी तरह पावर माइनस टू इक्वल्स टू लॉग ऑफ 1 by 64 टू बेस एट होगा गाईस ठीक है अब देखिए हैं टाइपस ओफ लॉगरिद्म डिफाइन करते हैं टाइपस ओफ लॉगरिद्म टाइपस ओफ लॉगर टाइपस ओफ लॉगरिद्म तो टाइपस ओफ लॉगरिद्म दो तरह के होते हैं लॉगरिद्म जो होते हैं दो टाइप के होते हैं ठीक है एक होगा कॉमन लॉगरिद्म पहला होगा कॉमन लॉगरिद्म कॉमन लोगरिद्म जो अभी तक आप पढ़ते आ रहे थे क्लाश 10 तक अपने लॉग का नाम सुना होगा बेशिकली ऐसा नहीं कि है कि आप बिल्कुल जानते नहीं होंगे तो लोगरिद्म जो भी टाइब्स डिफाइन होते हैं काई वह बेस्ट डिफाइन होता है ठीक है यह बैस बताता यह यानि कि किसी भी लौग का बेस देखकर आप बता पाऊगे कि देट लौगरिद्म एक टाइप होता है नैचुरल लौगरिदम दूसरे को क्या बोलते हैं तो अगर आपका आपके लॉग का जो बेस हो लॉग का बेस कितना हो यहाँ पर बेस कितना होता है बेस आफ लॉगारिदम एस टैन कि मैं में सिंपली इस तरह से लिख दे रह implicit कि कॉमन लॉगरिदम में क्या होता है जो बेस होता है लॉगरिभम का वह टेन होता है ठीक गाई और एक टर्म होता है यहाँ पर इसमें नेचुरल लॉगरिदम में जो मेरा बेस होगा बेस ओप अफ डबेस ओफ दॉप डॉगरिदम डेस ओफ दॉगरिदम डेस ओफ दॉगरिदम बेश बेश अफ द़िए लॉगरिञ्व इस ही क्या होता है यह होता है हाव किन भी उदिफाइ डंॉग ऑफ बेश टी बताए तो मैंने कि आप क्या करोगे आप बेस देखोंगे किसी भी लॉग का अगर बेश जो है वो क्या होगा टेन होगा या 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 कुछ भी होगा ठीक है तो आपको क्या करना होगा आपको मिनिंग ऑफ ए जो है एक मतलब एक टर्म मतलब डिफाइन किया गया है ठीक है एक टर्म डिफाइन किया गया है इसकी वैलू जो होती है वह एक्जेक्ट तो मुझे एक्जेक्ट जो होता है इसको बोलता हूँ कि यह 2.732 के आसपास होता है गाई ठीक है यह एक टर्म डिफाइन किया गया है लॉगरिधम में जिसकी वैलू होती है 2.732 ठीक है 2.1 इस तरह से अब देखें अब मैं यह बताना चाहता हूँ ठीक है कि जितने भी अगर मान लिजे बेस 10 नहीं हो या लॉग मान लिजे अगर हमने दिया हुआ है कि लेट से मैंने बोला कि लॉग ऑफ 5 दिया हुआ है लॉग ऑफ 5 मैंने जैसे बोला तो आपको समझना होगा कि इस उड़ ब mass of 10 ये बेस 10 में दिया हुआ हो और उसके अलावा जो भी दिया हुए रहेगा वो आपकलें में रहेगा वो सभी common लॉग की कंटिगरी में आएंगे ठीक है ए जिए Exponite से लिया गया है ए जिए Exponite से बेर चले किसी में ने आएट किया हुए था यहां तक किसीन को को डाउट हो तो जिस्ट रेज्ट हैंड गुल्शन को मैं बारी-बारी से आपके डाउट से लूँगा सो अगर यहां तक कोई डाउट हो तो हां बोले गुल्शन यह लोग 11 रहेगा तब क्या होगा तो मैंने बोला तो कि अगर यह नहीं है यानि कि यह मतलब नाम लिखा रह ध्यान रहे और इसका दूसरा एक एकस्प्रेशन कैसा होगा वह भी मैं बता दे रहा हूं यह नोटेशन तो अगर लॉग 11 दिया यानि की के अलावा कुछ भी दिया हुआ होगा वह सब कॉमन लॉग की कटेगरी में आएगा अब लेकिन मैंने तो यह बोल दिया कि सर कॉमन छ्ण में भी देशन होता है तो यह देशन यहां पर जैसे यहँ पितएगे कि लोग पाईब सब्सक्रीं लेकिन एसके अलावा कुछ देना होगा तो वो खुद से देगा ठीक है गुर्शन यहां बट दीज दीज आल आर कमस अंडर इन कॉमन कॉमन लॉगरिदम और किसी को कोई डाउट जस्ट रेज़ एड तो यहां तक सभी को क्लियर होना चाहिए गाइस ठीक है दो तरह का लॉग होगा एक होगा कॉमन लॉगरिदम दॉग है कॉमन लॉगरिद्म का जो बेस होता है वो एच्च रहोता घैंट अब बेस टेन होता है कि सर बेस कुछ और दीया हुए होगा तो जैसे आज यहां पर आपने वैर नाइन लिया यह सभी कॉमन लॉग के कटेगरी में आएगा ठीक है चलिए अब इसका नोटेशन जो होता है नैचुरल लॉगरिदम का इसको हम लोग पूरा नोटेशन ओफ नोटेशन ओफ नैचुरल नैचुरल लॉगरिदम नैचुरल लॉगरिदम का जो नोटेशन होता है वो होता है एलेन क्या होगा एलेन होगा गई एलेन ठीक है लेट से कि आपको एक्जाम्पल में मैं देख रहा हूं कि लेट से आपको दिखा हुआ है कि एलेन 5 लिखा हुआ है यह ln 5 का meaning हो गया कि आपको log of 5 to the base e दिया हुआ है guys आया समझ में क्या natural logarithm में base क्या होगा e होगा और natural logarithm का जो notation होता है वो ln होता है इसका मतलब कि कहीं पर आपको लिखा हुआ हो ln 5 ठीक है ln 10 ln 7 ln 9 उन सब में base कितना होगा e होगा अब चलिए मैं आपसे यह question arise कर रहा हूँ कि ln e इसकी value कितनी होगी what should be the value of ln e anyone बहुत अच्छे सनी का answer आ गया स्र्यांस का answer आ गया और लोग reply कीजे हर्स का भी answer आ गया so बहुत अच्छे guys इसको मैं बोल सकता हूं कि भाई यह log of यह क्या रहा होगा यह रहा होगा log of e to the base e log of e to the base e और यह value तो हमने देखा कि base और यह दोनों सेम हो आपको क्या मिल जाती है यह value आपको मिल जानी है कितना वन मिल जाना है वह तो लॉग अब e to the base e लिखेंगे and the value of this is one इसके value कितनी हो जाएगी वन हो जाएगी गुल्सन आपने यह नहीं नहीं 2.732 नहीं होगा वो तो e का value था simply उसमें log लगा दिया value तो one हो गया वो ठीक है इस function को exponential function को define करने के term में आया था अब question यह arise होता है कि sir हम सिर्फ एक एक number यानी e के लिए पूरा का पूरा log ही अलग से define कर रहे है तो हर number के लिए अलग-अलग से log define होना चाहिए base 3 पर भी कुछ log का नाम होता base 5 पर भी कुछ log का नाम होता base 10 पर चलिए आपने ले लिया है कि common log में तो सिर्फ एक नंबर के लिए आपने एक पूरा का पूरा लॉगारिदम के स्टेट ही अलग कर दिया और उसको अपनों नैचुरल लॉगारिदम बोल दिया ऐसा क्यों किया विश कोशन सुट भी आस्क विद यो साइड ठीक है आपके साइड से यह कोशन आना चाहिए था ठी इसके वेलू लेट से आपने बोला कि 2.732 है उसके लिए आपने पूरा का पूरा एक नैचुरल लॉग का सेट ही डिफाइन कर दिया एक अलग कटेगरी ही इस्टैबलिस कर दिया तो यह कटेगरी इन सब नंबर्स के लिए यह पार्सेलिटी नहीं हुआ क्या आपने तीन क समझ रहे हो गाइस राइट येश और नो जो लोग मेरा कुश्चन समझ पा रहे हैं वह एक बार कण्फर्म किजा अपने साइट से राइट येश और नो नहीं बहुत लोग नहीं समझ रहे हैं देखें मैं ये कोश्चन कह रहा हूं अभी मैंने बोला कि दो तरह के लॉगरिदम होते हैं एक बेस टेन पर होता है ठीक है एक अलग नंबर है जिसकी फिक्स वैलू है टू पॉइंट सेवेंठी टू इस नंबर के लिए हमने बोला कि जो भी जो भी लॉग जिसका बेस यह ए होगा वो नैचुरल लॉगरिद्म होगा ठीक है एक अलग नाम लॉगरिद्म का दिया तो टेन के साथ चलिए कि टेन जिसक 5 हो रहा है, Base , 9-11 हो रहा है इन सब के लिए अलग नाम नहीं ले रहे हैं सब sabe 고 Common based ही इंक्लूड कर ले रहा हो कि तो इसका reason मैं यह बता हूं किह कि हमारे myths में जितने भी result deriveddeduary किये गए है यह कि यहां यहां देखेगा एक function defined करते हैं मोग exponential function ध्यान रहें इसको मैं इरेज करके अलग से लिखी दे रहा हूं ऐसा इसलिए होता है कि यह एक्सपोनेंशियल फॉर्म मैंने आपको इस्टार्टिंग में लिखवाया है गाइस कि एक्सपोनेंशियल नंबर किसी भी नंबर का पावर जो होता है उसको एक्सपोनेंशियल नंबर बोलते हैं उसी तरह होता है exponential function क्या होता है गाइस exponential function होता है देखिए exponential function इसका भी ग्राफ आज के class में मैं आपको बताऊंगा exponential function exponential function आपका होता है y equals to e to the power x यह standard exponential form है क्या है यह standard form है standard इस्टेंडर्ड इस्टेंडर्ड फॉर्म हाँ लॉक की इन इक्वालिटीज भी होती है ठीक है आज यह सब कुछ-कुछ प्रॉपर्टीज हम लोग देख लेंगे तो देखें गाईज अभी हमने जो लिखा था कि n equals to a to the power x वो exponential form तो obviously होता है लेकिन अगर मुझसे पूछा जाए कि एक standard exponential function क्या होता है अब आप मुझसे यह मत पूछने लगेगा कि सर function आपने यह function तो हम लोग पढ़े नहीं है तो function जैसा आप लोग polynomial पढ़ते आ रहे थे न अभी के लिए यही समझो कि function एक तरह का polynomial है यह x में कोई expression होता है जैसे यहाँ पर x में एक expression है एक में क्या है एक expression है तो यह यह function हो जाएगा तो exponential function e का पावर x पर define होता है इसलिए हम लोग को अलग से define करते हैं लोग को क्या करते हैं अलग से define करते है कि और देखें कि logarithmic function exponential function से ही आता है logarithmic function और exponential function यह इक दूसरे का inverse होता है ठीक है एक से ही दूसरे को अप्टेन किया जा सकता है तो एक स्टेंडर्ड फॉर्म होने के चलते यहां से जो लॉगरिधम अप्टेन हुआ था ना उसी को मैं बोलता हूं कि वह नैचुरल लॉगरिधम था ठीक है इसलिए यह पर हमने एक अलग लॉगरिधम डिफाइन किया अगर मेरा इबेस रहेगा उसका पावर कुछ भी बोलेंगे हम तो उसका नाम बोलेंगे कि यह exponential function होगा exponential function इसलिए मैंने आते आते ही आपको exponential term से aware कराया है this is the exponential form यह क्या है n equals to a का power x अब मैंने n के जगा पे y ले लिया है और a के जगा पे e ले लिया है power x दे दिया है तो यही आपको standard exponential function देता है ठीक है guys अभी यह तो exponential form है no doubt बड़ इसका अगर पूछेंगे कि क्या यह standard form में है तो your answer should be कि no यह standard form में तभी होगा जब e की value sorry जब इस base की value e के बराबर होगी base की value e के बराबर होगी then we say that this exponential form is in the standard form ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं name के थुरू था अब मैं कुछ क्या कर लेता हूं आपको properties दिखाता हूं तो लिख सकते हैं formula यह properties of properties of logarithm यह properties of logarithm प्रोपरिटीज ओफ लॉगरिद्म लॉगरिद्म की प्रोपर्टी देख लेते हैं ठीक है तो पहला कि मैंने लिखा कि लेट से वाई इकवर्स टू लॉग और लॉग और कोई मैंने एन लिया हुआ है लेट से मैंने कोई लिया हुआ है तो आपका यह एन जो है वह हमेशा ग्रेटर दैन क्या होना चाहिए जीरो होना चाहिए यहां पर जो एन जो भी हमें लॉग के अंदर की क्वांटिटी मिलेगी वह हमेशा ग्रेटर दैन जीरो मिलनी चाहिए ठीक है यह पॉजिटिव ही मिलना चाहिए यह निगेटिव नहीं हो सकता है ठीक है यह निगेटिव नहीं हो सकता है यह बात ध्यान ऐसा एक्स लख देते हैं यहां पर ताकि आपको ज्यादा क्लियर हो ताकि आपको वैरियेबल की टाइप का यह दीखे तो यह एक्स हमेशा ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए यह एक्स निगेटिव नहीं होना चाहिए ठीक है चलिए दूसरा दूसरा बताइए तो लॉग औफ वन की वैलू कितनी होगी लॉग ओफ वन की वैलू लॉग ओफ वन इसके वैलू कितनी होगी सभी लोग बताइए तो सनी का अंसर आ गया मरिगंग का अंसर आ गया और लोग बताइए बता रहे हैं रिशू जस्ट वेट फॉर मिनट लॉग वन की वैलू पहले बताइए नहीं लॉग वन सिंपली लॉग वन की वैलू जो होगी वह आपको मिल जाएगी 0 लॉग 1 की वैलू किनी मिलेगी 0 मिलेगी हमेशा कुश्चन अराइज होता हैं कि ऐसा क्यूँ सिर तो देखें है le WiFi 6 इस लिए कि हम जानते हैं कि किसी भी number का power जो है 0 की value 1 कि कितना होता है किसी भी number का power 0 की value मुझे 1 मिलता है 1 मिलता है न तो मैं दोनों तरफ अगर log operate करता हूं तो मैं बोलूँगा 0 equals to log of 1 right-hand side का number 1 हो गया और यह जो हो गया बेस में हो गया तो अगर मैं यहां पर बेस कुछ भी रख दूँ बेस क्या रख दूँ कुछ भी रख दूँ मुझे यहां पर value क्या मिलेगी हमेशा 0 ही मिलेगी कोई डाउट किसी को just raise your hand अगर किसी को कोई डाउट है तो जस्ट रेज्ट हैं चलिए कोई डाउट नहीं है कोई डाउट नहीं है आगे बढ़ते हैं ठीक है मैंने इसका प्रूब भी दे दिया अब अगर मुझसे पूछा जाए कि सर यि तो बात सही है आपने बोला कि X की value जीरो नहीं होनी चाहिए ठीक है एक की value यहां पर 0 नहीं होनी चाहिए लेकिन क्या होगा जब एक की value क्या हो जाए मेरा जीरो हो जाए लॉक 0 की value कितनी होगी बताईए गाईस लॉग जीरो की वैलू कितना होगा बेस कुछ भी रहे अभी हमने बेस पर कॉंसेंट्रेशन नहीं किया है बेस पर कॉंसेंट्रेट नहीं किया है तो मुझे क्या मिल जाएगा रिशु कांसर आगया बिवेक कांसर आगया बहुत अच्छे शनी और हर्स कांसर बिल्कुल सही है और लोग तुम रिप्लाई नहीं कर रहे हो म्रिगं कांसर सही है अंसुबाला कांसर सही है गुलसन फिर आपकर अंफ्यूज कर रहे हो देखिए आपको सिंप्ली ऐसा जानना कि मैं किसे मैं क्या कर रहा हूं कि किसी भी नंबर का पावर में क्या लेट से मैंने कोई अभी मान लीजे की वैलू मैं नहीं जानता हूं एक्स हो गया मेरा तो मैं बोल रहा हूं किसी भी नंबर का पावर एक्स ले रहे हैं तो क्या मुझे कभी जीरो मिलता है क्या यहां पर पॉनिंशियल नंबर यह कभी जीरो आया ही नहीं तो मैं जब यहां पर लॉग लूँगा तो लॉग ऑफ जीरो टुदी बेस ए चला जाएगा तो क्या यहां पर यह डिफाइंड वैलू मिलेगा यह कोई वैलू फिक्स कर पाएंगे हम क्यूंकि ऐसा तो एक्स मुझे मिला ही नहीं तो इस तरह का एक्स जो होगा वह अंडिफाइंड बोलते हैं अब प्लस इंफिनिटी होगा कि माइ थिक है बड़ क्या देगा सबसे बड़ा नमबर देगा कि सबसे छोटा नमबर देगा विरी डिस्कस इसके प्रफ़ोपली के बाद तो इसकी वैलू मैं सिंप्ली बोलूंगा कि यह अनडिफाइंड होगा गईज अंडिफाइंड देखे मैंने बिलकुल रिजिनिंग के सा दिया है कि अन्डिफाइंड की होगा मैंने डिरेक्ली लिखा हुआ नहीं है सो सबको क्लियर होना चाहिए ठीक है विकॉज मैं जानता हूं कि किसी भी नंबर का पावर जीरो कभी नहीं मिलता है तो मैं वहां पर लॉग ओप्रेट करएंगकर और तो लॉग के जीरो के अंदर की क्वांटिटी से जो पावर जंडे हुआ था जो पावर की वैल्लुम ली थी ओस तरहर पावर एक्षिस्ट नहीं करेगा यानि वस्तर का पावर या तो बहुत किने की वेलु कितनी होती है गायीज तो इसकी वन होती सु necessarily क्यों होती साथ कि हम जानते एक का पावर जो है वन रखेंगे किसी भी बेस्वा पावर बर्लो औरमें लिक होंगा तो पावर वन इक्वereum स्टू बहुञा कि लॉग यह वालब नंबर A और E वाला बेस A में चलाएगा ठीक है गाईस तो यहाँ पर लॉग ऑफ A to the base A जो कि अभी हम यूज करते आ रहे थे बार-बार यहाँ पर मैंने आपको प्रूफ करके भी दिखा दिया कि वो वन ही होता है नाउ पांचवा फॉर्मूला अब इसको प्रोड़क्ट फॉर्मूला बोलते हैं लॉग के अंदर लॉग के अंदर दो क्वांटिटी एम इंटू एन रहे दो क्वांटिटी मल्टिप्लिकेशन के अंदर है उसका बेस कुछ मचछ मिन करें इसका मतलब होगा कि दिस फॉर्मुला विल मेली एडिफ थे हैं सबी टरफ के यह भी फॉर्मूला क्या होगा वैलीड होगा तो मैं बोलूंगा कि अगर कोई भी नंबर मूंग कोई भी नंब्र मल्टिप्लिकेशन में रहे तो मैं उसको बोल सकता हूँ कि लॉग ऑफ एम तुधी पेस ए फ्लस लॉग ऑफ जो इन टुधी पेस ए होगा बहुत अच्छे मरिगंग रिगंग आंसर भी कर रहा है इसको बोलते हैं लोग प्रोडक्ट रूल क्या क्या बोलते हैं ले प्रोड़क्ट रूल बोलते हैं गाइस इसका प्रूफ इसका प्रूफ सोचो तुम लोग प्रूफ तो है प्रूफ पढ़ते हैं तो सबका प्रूफ है ठीक है कोई भी number जो multiplication के form में हो, कोई भी number जो multiplication के form में हो, उसको हम लोग इस तरह से addition के form में लिख सकते हैं. यानि कि log के अंदर कोई term बहुत साथ term multiplication में रहे तो मैं उसको addition में लिख सकता हूँ, ठीक है? ऐसा इसलिए होता है देखे, कि एक आपको देता हों भले मैं लिखता हूं कि लिट से कि पावर एक्स में इन्टू एक पावर वाई दोनों बेस में सेम रहता अगर रखता हूं तो मुझे एक पावर क्या मिल जाता है एक पावर एक प्लस वाई मिल जाता है यह आपको पता होगा अब मैं दोनों साइड क्या करने जा रहा हूं लॉग लेने जा रहा हूं जिसका बेस कितना हो ए हो तो मुझे मिलेगा लॉग अभी मैंने पूरी प्रूपर्टी भी तो नहीं बताई यह आज में आने भी लगेगा क्योंकि आगे वाले फॉर्मूले में मैंने आपको नहीं बताएं तो इस प्रूपर्टी के चलते होता है कि जो जो वेलू जोते हैं वह एडिशन में चले जाते हैं तो इसको मैं बहुत सारे नंबर्स के लिए यूज कर लेता हूं लेट से इन ज एकसवन इंटु एकसटू इंटु एकसथ्री बहुत सारे नंबर जो है इन नंबर जो है प्रॉडक्ट के रूप में दिये हुए हो लॉग के अंदर जिसका बेस ए हो तो मैं बोल सकता हूं कि यह आपको मिलेगा log of x1 base a plus log of x2 base a plus log of x3 base a plus क्या मिल जाएगा आपको log of xn base a आया समझ में गई यानि कि बहुत सारे नंबर अगर प्रोडक्ट में हो तो हम उनको क्या कर लेंगे multiplication में लिख देंगे और इसका reasoning यह होता है कि अगर बहुत सारे नंबर a का पावर x1 into a का पावर x2 into a का पावर up to xn रहता है तो उसके पावर एड हो जाते हैं तो पावर वाले एडिशन वाले नंबर जो होते हैं यानि कि एडिशन जो होता है वो प्रोडक्ट वाले के एकवल होता है कुछ ऐसे रिजनी के फॉर्म में आप इसका प्रूफ क्लास के एंड तक आप खुद से भी करने लए होगे देखिएगा ठीक है आया समझ में यह तो इसको प्रोडक्ट रूल बोलते हैं हम लोग फिर उसके बाद होता है कोशेंट रू रूल हो गया यह फाइब हो गया सिक्स देख लेते हैं सिक्स लोग और एंड वाइन एंड जिसका बेस यह हो इसको मैं बोलूंगा कि यह लॉग और एम टुदी बेस ए माइनस लॉग ओफ इन टुदी बेस ए यह हो जाता है ठीक है यानि कि अगर दो नंबर डिवीजन में रहे तो उसको मैं डिफरेंस के फॉर्म में लिख सकता हूं इसको मैं कोशेंट रूल बोलता हूं क्या बोलता हूं कोशेंट रूल कोशेंट रूल ठीक है नेक्स आते हैं पावर फॉर्मूला नेक्स को बोलेंगे लॉग और एम टुदी पावर कितना हो इसका एन हो और बेस कुछ भी रहे तो यह पावर जो होता है लॉग से बाहर आ जाता है तो एन लॉग एम टुदी बेस ए होगा ठीक है गाइस जैसे चलिए अब यहां के थुरू मैं आपको कुछ कुछ दे रहा हूं लेट से मैंने बोला इतना ही प्रॉपर्टी पर यह यह कुश्चन सॉल्प कीजिए इसकी वैलू बताइए जैसे मैंने बोला कि लॉग और लॉग और लॉग लोग कितनी मिलेगी इसकी वैलू सभी लोग बताइए तो जस्ट राइट इन दा चैट सेक्शन ऑनली इसकी वैलू थ्री आ रही है इतनी आ रही है थ्री आ रही है अच्छा यह अगर मैं पूछता हूँ बहुत अच्छे सभी लोग का अंसर लगबग सही है लॉग और बेस अगर नाइन हो तो इसकी वैलू कितनी होगी यह वाट इडिव वैलू अफ लॉग बहुत अच्छे थ्री बाइट तू थ्री बाइट तू होनी चाहिए क्यूंकि मैं ट्वेंटि सेबें याइन लिख सकता हूं नाइन टू पावर थ्री बाइट टू लिख सकता हूं गाइस log of इसको और भी simplify करने को मैं बोलूँगा देखे 27 को मैं लिखता हूँ 9 into 3 मैं इसको लिख सकता हूँ 9 into 3 को मैं लिख सकता हूँ 9 का power 1 by 2 दोनों के power add करूँगा तो power 3 by 2 हो गया तो 9 का power 3 by 2 हो जाएगा to the base 9 अब ये power जो है बाहर चलाएगा बावर पावर जो है बाहर चलाएगा विद आवर दिस फॉर्मूला पावर फॉर्मूला तो मैं बोल सकता हूँ यहाँ पर कि जो मुझे वैलू मिलेगी वो मिलेगी 3 by 2 और लॉग 9 to the base 9 की वैलू 1 हो जाएगी तो सभी लोगों ने एम तो मुझे मिला ही लेकिन यहाँ पर बेस का नंबर पावर में हो बेस का पावर यह यानि एक पावर के होगा तो मुझे यह मिलेगा 1 by k 1 by k 1 by k log m to the base a मिल जाएगा अगर यहाँ वाला log के साथ यानि log के साथ जो quantity है अगर वो पावर रहता है तो वो बाहर आके multiplication में चला जाता है लेकिन अगर वही पर बेस का अगर पावर रहेगा तो वो बेस का पावर division में चला आता है यह बात ध्यान में रहे तो अगर मैं दोनों को club करता हूँ कौन कौन सा rule number 7 और 8 को club कर रहा हूँ 7 और 8 को club कर रहा हूँ देखिएगा कैसे log of इसको मैं black से लिख दे रहा हूँ अगर मैं बोल दूँ ऐसा कि log of m का पावर n और 8 का पावर के इसकी value कितनी होगी सभी लोग reply कीजे तो what should be the value of this अब 7 और 8 को दोनों को club कर लिजे 7 और 8 रूल को club कर लिजे we'll get this result we'll get this result सभी लोग वे try कीजे बहुत अच्छे है हाँ सही है बहुत अच्छे गुड बहुत लोग सही reply कर रहे है सही answer है बिलकुल ठीक है तो I can write कि ये मुझे मिलेगा देखे ये power multiplication में आएगा तो n हो जाएगा ये power division में चला जाएगा तो n by k log of log of m to the base a हो जाएगा m to the base a ठीक है log of नहीं अंसुवाला आई थिंक आपका answer गलत है या हो सकता है आपने गलत form मतलब आप type नहीं कर पा रहे होगे वैसा ठीक है चलिए नेक्स्ट ये बहुत important formula होगा इसका नाम में बेश चेंज फॉर्मूला में इसका नाम दूँगा बेश चेंज पॉर्मूला इसका अलग से नाम मैंने इसलिए लिया बिकाउज इस वन इस वेरी इंपॉर्टन बहुत इंपॉर्टन होगा देखे ऐसा इसलिए चलिए मैं आपको इसका रिजनिंग भी बताता हूं कि यह इंपॉर्टन क्यों होगा देखे हम लोग मैट्स में ना दो तेबर के operation करते एक करते डिफ्रेंसियेशन जो कि मैंने आपको पहले क्लास में बताया था कि हम लोग पढ़ेंगे डिफ्रेंसियेशन और दूसरा होता है इंटिग्रेशन यह बहुत इंपॉर्टेंड बहुत इंपॉर्टेंड दो से ठीक है कौकर सा इंटिग्रेशन उन डिफिरेंशीस यह दोनों इंटिग्रेशन ंडिफ्रेंशीएशन जो लॉग में दोनों को होता है वह नैचरल लॉग का हम लोग करते हैं कि कोई हाड नहीं है रिलेवेंट का जितना भी टॉपिक है वह सभी बेज्ड हैं कि आप कितने अच्छे से इमांदारी से पढ़ते हो ठीक है और कोई hard नहीं है बस थोड़ा समझना है और obviously science है तो थोड़ा सा दिमाग का use करना पड़ेगा आपको बहुत जादा नहीं बड़ थोड़ा सा करना पड़ेगा आपको ठीक है तो differentiation और integration दोनों ही हम लोग Natural logarithm का करते हैं किसका करते है natural log का करते है तो इसलिए अगर मुझे कभी common log यानि कि दूसरे base पर log दिया हूआ होगा तो मुझे उसको natural log में convert करना होता है तो मुझे यह आना चाहिए कि अगर मुझे बेस में मानलो 5 दिया हुआ है और मैं बेस को चेंज करना चाहता हूं इपर तो हाउ वी विल चेंज देस कैसे चेंज करूंगा तो उसके लिए हम लोग यह फॉर्मूला अप्लाई करते हैं कि लेट से लेट से आपको यह एक वैलू दिया हुए लेट से लिया हुए लोग ओफ एम जिसका बेस एन दिया हुआ है ठीक है बेस एन दिया हुआ है एंड नाओ I want to change this बेस एन मैं इस बेस एन को क्या करना चाहता हूं चेंज करना चाहता हूं अ गुदिटिफ्रेंसीरां नीटिग्रेशन में क्या रिलेशन है। दुनों एक दुसरे का रेजिप्रोकल होता है तो जो सीलिचन मुल्टिप्लिटिएकशन Divison में है वही रिलेशन एक तरह से डिफरेंसीर 315 में है। यह जशक्य देखें एक में क्या करते हैं एक में न हम लोग तोड़ते हैं और दूसरे में जोड़ते हैं ठीक है differentiation का काम होता है घर को तोड़ना और integration का काम होता है उस घर को जोड़ना ठीक है वाई एक वायर को हम लोग जैसे मान लिए एक वायर है दस सेंटीमीटर लेंध का है इसको एक एक सेंटीमीटर करके हम लोग दस हिस्सों में अगर डिवाइड कर दिये न तो वो डिफ्रेंसियेशन हो गया और उसी दस से हिस्सों को फिर जोड़ के पूरा वायर बना दिया तो वह integration हो गया आया समझ में क्या अदिन सिम्झ में तो मोग वहीं तो काम करते हैं ना कि या होता है डिवीजन में क्या करते हैं हम लोग चीज़ों को बाटते हैं एक बड़ा चीज लाया बाट दिया और फिर उसके बाद मुटिप्लाई करेंगे तो वही चीज आ जाएगा सो एक लहमान तो नहीं कहने बड़ लेकिन यह वाला इग्जैक डेफिनीश्चन मैंने बताया कि एक लेंथ एक लेंथ उफ रायर को मैंने क्या कर दिया सेक्ष्ण वाइड कट लिया तो डिफ्रेंसिशीय। हो गया और उस कटे हुए सेक्षंस को एड कर लिया तो इंटेग्रेशन हो गया चलिए तो लॉग ऑफ एम टुदी बेस इन है तो मैं इसको लिखता हूं कि यह लॉग ऑफ अगल मैं डिवाइड़ बाई लॉग ऑफ एन बहुत इंपोर्टन डिजल देखेगा लॉग ऑफ एम डिवाइड़ वाइड बाई लॉग ऑफ एन यहांपे बेस वाला जो प्लेस है वो खाली हो गया गाईस जैसे ही मुझे लॉग ऑफ लेट से मुझे मिला ए बाई-बाई- तो मैं इसको लिख दूंगा कि ये log of A हो जाएगा, divided by log of B हो जाएगा, अब इसका base वाला जो प्लेस है न, खाली हो गया, अब जो भी base आप फिल करना चाहते हो, वो base आप फिल कर दीजिया, अगर आप चाहते हो base E fill करना, तो base E fill कर सकते हो, अगर आप चाहते हो, बेस 10 फिल करना, बेस 10 फिल कर सकते हो, तो हम चाहते हैं कि बेस E फिल कर दे यहांपर, तो we can write कि यहांपर E यहांपर भी हो जाएगा, तो E यहांपर भी लेना पड़ेगा, आपको ऐसा नहीं कि एक में E ले लिया और एक में 10 ले लिया, कुछ और ले लिया, ऐसा नहीं कर सकते हैं, जितना बेस आप उपर लेगें, उतना ही बेस नीचे लोगें, अब देखें मैं इसको थोड़ा सा अलग तरीके से लिखता हूँ, अब मैं बोलूगा कि ये वाला जब फिर उपर जाएगा, उपर जाएगा ये फॉर्मूला कितने लोगों को समझ में आया गाईज, जिस्ट राइट ये सॉर नो इंद चैट सेक्शन एवरीवन, सभी लोग एक बार, ये सॉर नो लिख दीजे सभी लोग, जिस्ट राइट ये सॉर नो, नो शर, नो शर, ये एक फॉर्मूला है, ठीक है, अपको समझना नहीं है, देखें, फिर से मैं एक बार कर दे रहा हूँ, लिट से, मुझे मिला, क्या मिला भई, ये लोग डिरिकली फॉर्मूला लिख देते हैं, लेकिन मैं फॉर्मूला कैसे आ रहा हूँ, कैसे आ रहा है, वो भी बताना चाह रहा हूँ आपको, लॉग और वा, देखें, A और B लेकर दिखा दे रहा हूं, लॉग ऐब, A to the base B, इसको मैं पहले ये देख ले रहा हूँ, कि मैं इसको क्या लिख सकता हूं, मैं इसको लिख सकता हूं, लॉग और दिवाइड़ बाई, लॉग और B, इतना लिख सकता हूं, ठीक है यह एक फॉर्मूला होता है यह भी एक फॉर्मूला होता है और इस फॉर्मूले में यहां पर बेस वाला जो पार्ट है वह खाली हो जाता है गाइस ज़स्ट बेट ठीक है तो यहां पर लॉग ओफ ए टुदी बेस बी जो होता है इस इक वर्शू लॉग ओफ एट डिवाइड़ बाइड बाइड लॉग ओफ बी एंड इन इन दिसकेर प्लेस ऑफ बेस ठीक है इन लॉगरिद्म विल वेकेंड लॉगरिद्म का जो बेस हो हो जाता है वह वैकेंट हो जाता है एंड नाओ वी आर एबल तो फिल एनी बेस ठीक है इन दा लॉगरिद्मिक प्लेस तो अगर मुझे बेस करना है तो मैं दोनों के प्लेस पर लॉग ओफ लिख दूंगा अब एक यह फॉर्मूला होता है कि अगर अगर वन भाई लॉग है इसको भी लिख देते हैं यह सब मैंने नहीं लिखा इसलिए आपको दिखें मैं ऐसा बोलता हूं कि वन भाई लॉग ओफ ए बाई बी गिवेन है मुझे तो आई विल राइट कि यह लॉग ओफ देखें बेस और यह दोनों एक दूसरे को इंटरचेंज कर जाते हैं यानि कि ए जो है वह बेस के प्लेस पर आ जाएगा और बेस जो है वह यहां पर आ जाएगा ठीक है गई तो मैं इसको लिख सकता ह बी टुदी बेस ए हो जाएगा इस इत क्लियर टू एवरिवन क्या सभी को क्लियर है यह लाइट आ गया मैं विडियो भी आउन कर सेप्ता हूं चलिए ठीक है तो नाव आइकन राइट कि यह मुझे लॉग ओफ लॉग ओफ बी टुदी बेस ए मिल जाएगा तो मैं इसको ल हो जाएगा इन्टू लॉग ओफ ए टुदी बेस बी तो है अब देखे इसको अगर आप कैल्कुलेट कीजेगा तो इतना आ जाएगा देखेगा कैसे करेंगे देखें लॉग इटू दी बेस भी है ना तो मैं इसको लिख सकता हूं इस फॉर्मूले से उपर वाले फॉर्म कि लॉग ओफ स्टी लॉग ओफ ई और यह लॉग ओफ ईलॉग ओफ ए कैंसिल हो जाएगा और लॉग ऑफ ए लॉग ए डिवैड़ड़ भाई लॉग भी आ जाएगा एड नाओ लॉग ए लॉग भी आ गया तो वी कैन राइट लॉग औफ ए टू बेस भी तूप गई है क्य अब मैं आपसे चाहता हूं कि आप 10 बेस पर मुझे चेंज करके दिखाएं लिट से मैंने बोला कि राइड दिस इन बेस टेन जैसे मैंने बोला लॉग ऑफ 3 to the base 5 इसको बेस 10 में कनवर्ट करके दिखाएं तो सभी लोग जस्ट कनवर्ट इस लोगरिद्म इन्टू बेस टेन इसको बेस टेन में कनवर्ट करके दिखाएं सभी लोग तो देखिए सभी लोग मिला लिजेगा सही हो रहा है कि नहीं आप क्या लिखोगे उसको ऊपर लिखोगे लॉग टेन सॉरी लॉग 3 डिवाइड़ बाई लॉग 5 और नीचे अगर बेस टेन हमने लिया है तो आपको ऊपर अगर हमने बेस टेन लिया तो नीचे भी बेस टेन लेना पड़ेगा अब यह नीचे वाले का ओडर चेंज करेंगे तो आपको मिल जाए लोग ओफ टेन वीटी बेस टेन बहुत अच्छे यह लोग सी टेन बेस पाइब बहुत अच्छे अमरित का अंसर बिल्कुल सही है और आप सभी को यह clear है क्या ठीक है आप किसी को कोई issue नहीं होना चाहिए इसमें चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस एक और important formula और यह one of the most important formula यह भी है मैट्स वाले के लिए और बायो इस्टुडेंट डोनों के लिए मैट्स मैट्स वालों के लिए ज़्यादा important है क्योंकि मैट्स का एक chapter ही आएगा जिसमें formula हर बार यूज होगा हर बार वह यह formula है कि अगर मैं लिखता हूं कि एक नमबर लिखा और उसके बेस में उसके पावर में मैंने लिखा कि लॉग ऑफ एक्स है जिसका बेस भी ए है ठीक है तो इसकी वैलू जो है वो मुझे एक्स के बराबर मिलेगी गाई बहुत है मरे गंग को आई थे हैं कि याद भी था यह बहुत अच्छे अगर वही मैं यह लिख लेता हूं कि यह एक का पावर इसका दूसरा फॉर्मेट भी मैं बोल सक कि यह लॉः duty ॡावर इन दिया है जिसका बेस हो तो आइकान सिंप्ली राइट कि एक्स टूदी पावर इन हो जाता है रहे हैं बडिदा मार, यह कुछ ऐसे दिया हुआ होता यह कैसे दिया होता कि एक पावर कि लौग ऑफ एकस टुदी बेस ए और इस लॉग के साथ एंका मल्टिप्लिकेशन होता तो आप जानतों का मल्टिकेशन यहाँ पे रहता है तो पावर में चला जाता है इसकी वैलू भी X to the power A न ही होती ठीक है तो यह formula बहुत important होगा just remember this formula इस formula को भी याद कर लीजेगा ठीक है इसको भी याद कर लीजेगा यह दोनों important formula है इसमें सब इंप़से लेकिन कुछ-कुछ जो है वो बहुत इंपॉर्टन है इक यह हुआ कि यह यहां पे बेस्चेंज फॉर्मॉला वाला को बेचल का ये वाला फॉर्मिट मैं यह कर दुरहएं तो यहां पर मैंने लिखा था इसको इतना लिखा था यह लॉग और एक मुझे मिला था कि लॉग ऑफ ए बाई बी ए टुदी बेस बी को मैंने इतना लिखा था तो मैं अब इसको लिख सकता हूँ चलिए आगे आते हैं अब मैं इसका ग्राफ ड्रॉ करने जाता हूं ठीक है ग्राफ इसका दो तरीके से ड्रॉ करेंगे लॉगयरिधमिक फंक्शन साथ करते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि मुझे मानना पड़ेगा कि उसका बेस कैसा है थीक है वेस पर क्यों डिकेंड़ करता है वाई इसका आप ग्राफ मैं अलग से तो ग्राफ वाले सेक्शन में मैं लॉउगरिद्मिm और exponential function का ग्राफ नहीं आपको बताऊंगा तो मैं यापए Define करना चाहता हूँ वाई ग्रा ओफ ग्राफ ओफ लॉगरिद्म लॉगरिद्म भर डिपेंड्स ओन depends on on its base on its base ठीक है इसका मतलब कि लेट से मुझे y equals to देखे log of x अगर function के form में लिखूंगा तो मैं ऐसा लिखूंगा जिसका base कितना है guys a है तो मुझे इसकी value जो है इसकी value जो है वो चाहिए इसका graph अगर हम plot करेंगे तो इसमें इस पर भी depend करेगा base पर भी depend करेगा कि इसका graph कैसा होगा ठीक है तो देखें ऐसा इसलिए होगा एक बार और मैं यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ कि मेरा a का value यानि की base of logarithm जो होगा वो कभी भी वन के बराबर नहीं हो सकता है गाईज base of the logarithm can never be 0 क्या यह statement सभी को clear है यह base जो है वो a के बराबर नहीं होना चाहिए अब हम इस position पर है कि इस बात को कह सकते हैं अब कौन कौन लोग है अनन्या रिश्चू देखें वाई क्यूं क्यूंकि लॉग ऑफ x to the base x divided इसको मैं लिख सकता था log of x divided by log of a और अगर a की value 1 लेता तो log 1 किसी भी value पर 0 हो जाता है तो something upon 0 की value undefined होती है इसलिए a की value 0 नहीं होनी चाहिए थी गाईज तो a की दो value जो होनी चाहिए या तो ए जो है वह greater than 0 होगा यानि greater than 0 and less than 1 होगा और दूसरा 1 से जादा होगा तो देखिए मैं क्या करता हूं एक बार a की value जो है वह 1 by 2 लेता हूं और दूसरे में a की value लेट से 1 से जादा यानि की 2 ले लेता हूं यह दो तरह की values मैंने यहाँ पर a के लिए ले लिया ठीक है अब देखिए एक में अगर मान लिजे इसका power 1 कर रहे हैं 1 by 2 का power 1 कर रहे है तो मुझे 1 by 2 मिलेगा 1 by 2 का power मैं 2 करूंगा तो मुझे 1 by 4 मिलेगा लेकिन दूसरे end पर मैं देख रहा हूं कि a का power मैंने 1 किया तो मुझे 2 मिला 2 का power 2 करेंगे तो 4 मिलेगा 2 का power 3 कर रहे हैं तो 8 मिला आप यह order observe कर रहे हो क्या कि अगर मेरा base जो है 0 से 1 के बीच में है यानि कि fraction में है और मैं उसका power raise करते जाता हूं तो मुझे जो value मिलती है वह घटते हुए मिलती है ठीक है और यह घटते घटते एक बार minus infinity को चला जाएगा क्या गाईज एक बार इसी तरह अगर power बढ़ाते जाएंगे तो value देके पहले आधा है फिर एक बटा चार हुआ फिर एक बटा आठ हुआ यानि कि हर बार value आधा आधा decrease करते जा रही है यानि एक समय ऐसा आएगा कि घटते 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 और इस केस में यह वाला नंबर यानि कि पावर अगर हम बढ़ाते जाएंगे यानि एक सके वैलू बढ़ते बढ़ते इंफिनिटी को चला जाएगा तो यह बात क्लियर हो रही है क्या सबी को कि इस एक लेट टू एवरीवन कि और लोग सनी का अंसर आ गया और लोग रिपलाई कीजिए हाँ तो यह सही है अब देखें मैंने अभी आपको यह कहना चाहिए था कि सर यह तो लॉगरिद्म क्वा आपने पॉनिंशल क्यों लिया एक्सपणिन्सल नमबर पर समझा रहे हैं तो गैज आपको समझना पड़ेगा कि जो लॉगरिद्मिक फंक्षण होता है दे कम्स घृव एक्सपणेंसल फंक्षण एक्सपणिन्सल था तभी तो वहां से logarithmic form हमने लिखा था how exponential form को solve करने के लिए log अया था इसको आए तो alla कशना तो जो प्रोपल्टी यह फंक्षन कंटेंड कर रहा है वही प्रोपर्टी लॉगरिद्मिक फंक्षन भी कंटेंड करना चाहिए ठीक है तो अब मैं यह कह सकता हूं कि इसका ग्राफ दो तरीके से होता है मैं इसका बेस इसका बैग्राउंड चेंज कर दे रहा हूं because we have to draw the graph of this तो देखें पहले मैं बोलूंगा कि लेट से वाई इक्वल्स टू लॉग ऑफ एक्स टू दी बेस ए है लेकिन मेरा ए जो है गाईज वह greater than 1 है यानि कि यह increasing function होगा ध्यान दीजे increasing function का मतलब कि x की value बढ़ाएंगे तो हम लिख देते हैं with increase in x with increase in x यहाँ पर क्या होगा increase करेंगे x का value with increase in in value of of x y increases guys y increases अगर मैं x की value को increase करता हूं तो मेरा y जो है वह increase कर जाएगा और इस तरह के function को मैं बोलता हूं कि increasing function है चलिए यह सब आप बाद में पढ़ोगे लेकिन यह term आप जान जाए मैट्स वाले तो बाद में पढ़ेंगे लेकिन physics वाले लड़के या बायों के लड़के भी इतने जानने चाहिए increasing function आपको एक तरह से मिलेगा तो यह increasing function हो जाएगा इसका मतलब कि एक की वैलू को मैं बढ़ाऊंगा तो य की वैलू बढ़नी चाहिए अब ध्यान रहे आपको यह स्ट्रेट लाइन तो कभी नहीं मिलने वाला है कि लोगरिद्मिक सिर्फ अगर लीनियर फंक्शन को छोड़ दिया जाए तो बाकी जितने भी फंक्शन है उन सब का ग्राफ जो है वो कर्ब टाइप का बंदा है देखें इसका ग्राफ कैसा होगा इसका ग्राफ ऐसा होगा अब देखें यहां पर मुझे मिंशन करना पड़ेगा कि यह वन यहां पर मान लिया कि मैंने यह वैलू वण है यह वैलू कितना है वन आप जानतें लौग 1 कि वैलू कितनी होगी यानि किः एक्ष एक एक फ़ेल्स टू वन वाई की वैलू मुझे जीरो मिलेगी यानि कि यह वज्वा तो इसका ग्राफ कुछ ऐसा होजाएगा है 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 ऐसा हो जाएगा का थे करें या निकी देखिए यह यहां पर एक की वैलू एक सकी वैलू कैसे पता चलेगा की बढ़ रहा है एक सके वैलू में इधर जा रहा हूं मैंने इसको मैं लिख दे रहा हूं और यहां पर एक को मैं और यह वाई डिक्रीजेग फॉल देता हूं कि इसे और यह डिक्रीज करेगा तो इसको हम लोग डिक्रीजेंग फंक्शन बोलेंगे गाइस decreasing यानि x की value को अगर हम increase करा रहे हैं और हमारा y decrease कर रहा है तो हम उसको बोलेंगे कि यह decreasing function है और decreasing function में देखे क्या होता है x की value मैं मैंने क्या किया है बढ़ाया है तो y की value कैसे पता चलेगा की घट रहा है तो देखे य का value कौन बताता है यह वाला height बताता है यहां से यहां का जो height है वह क्या बताता है y का value बताता है तो य घटते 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 कहां चला गया माइनस इंफिनिटी को चला गया यह ग्राप सभी को क्लियर हो रही है क्या हाँ यह हमेशा एक से ही पास होगा क्यूंकि हमने बताया था ना कि एक्स की वैलू 1 रखेंगे तो वाई की वैलू 0 मिलेगी और 0,1 कौन सा पॉइंट होता है एक सेक्सिस पर 1 पर ठीक है तो यह क्लियर नहीं है एक वर फिर से देखें यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि इस्फ को अगर में 0 से 1 के बीच में लूँगा तो मेरा यह डिक्रीजिंग बने गए यहनी कि एक्स की वैलू को मैं बढ़ाऊंगा तो वाई की फॉलू गट रहा था तो वैसा ही with increase in value of x x की value को बढ़ाऊंगा तो मेरा y जो है वो decrease करेगा और इस तरह के function को मैं नाम देता हूँ decreasing function क्या नाम देता हूँ decreasing function उस तरह के बोलते हैं कि अगर x की value को बढ़ाया जाए और y की value गटे तो इसका मतलब और मैं ये देख रहा हूँ कि x की value 1 चाहिए था, one comma 0 से पास करना चाहिए था वन कॉमा 0 से ये दो तरीके से पास करता ये यह तो ऐसे pass कर सकता था या एसे pass कर रहा है अगर यह ऐसे pass कर रहा है हम देख रहे हैं कि x की value को बढ़ा रहे insgesamt value कैसे पताहूँ कि बढ़ रहा है तो एक्स की value आप एक सेक्स पर इस ब Cathie साइड को जाते हैं तो बोलते हैं कि एक्स की बढ़ रही है यानि कि मैं एक स्टिυχ alan या के उसका बढ़ना चाहिए तो इसकैसमें देख रहे हैं यहां से स्टार्ट हुआ था एकदम हमारा वाई जो सबिके समझ में यह नाओ यह आपको ग्राफ तो याधी रखना पड़ेगा because ग्राफ हमने अभी आपको उतना बताया नहीं है तो आपको ग्राफ ऐसे ही पता करना पड़ेगा इंक्रीजिंग के लिए अब आपको पता चलना चाहिए कि नीचे से सुरू होगा और उपर तक जाएगा और वो भी 1,0 से ही पास होना चाहिए तो आइकन राइट कि मुझे ज और अब मैं बोलूँगा कि मेरा बेश जो है एक से जादा है तो इस तरह के फंक्शन को हम लोग बोलते हैं इंक्रीजिंग फंक्शन अब गईज मैं इसको लिखवाओंगा नहीं कि इंक्रीजिंग क्या होता है इनक्रिजिंग फंक्षन इनक्रिजिंग फंक्षन अब अगर यह इनक्रिजिंग फंक्षन है और अगें मैं देख रहा हूं कि फॉर, एक सिक्वर्टू पर एक सिक्वर्ट टुवन पर एनी बैस ए वाई की वैलु तो मुझे जीरो ही मिलनी है गाइज था तक नियुक्त और पासेश थ्रू या इसके वाले में भी लिख सकता हूं मैं कि यहां पर लिख सकता हूं कि दग्राफ दग्राफ पासेश थ्रू पासेश थ्रू पासेश थ्रू वन कॉमा जीरो वन कॉमा जीरो से हमेशा पास करना चाहिए गाइस अब गुल्शन अगर आपको समझ में नहीं आ रहे ना लेजिए कि कोई भी ग्राफ जो वन कॉमा जीरो से पास हो रही होगी और इस तरह होगा उपर से नीचे की और जाएगा तो लोगरिद्मी फंक्शन का ग्राफ होगा और जिसमें जीरो से एक के बीच उसका बेस रहा होगा अभी हम लोग ग्राफ पढ़ेंगे तो इटमे भी वहां पर इसको थोड़ा सा चर्चा में ले लेंगे तो आप थोड़ा सा समझ भी पाऊगे ठीक है दूसरा कि इसका ग्राफ अगर इसका भी ग्राफ वन कॉमा जीरो से पास होना चाहिए दग्राफ पासेश हां फिजिक्स में बिल्कूल फिजिक्स में ग्राफ ही ग्राफ आएगा भई इसलिए मुझे बताना पड़ा है ग्राफ के बीना फिजिक्स तो समझी नहीं पाएंगे दग्राफ पासेश तुरू अगेन 1,0 फिजिक्स में बहुत सारे रिलेशन आते हैं जैसे मान लिजे आपने इलेक्रिक पोटेंशिल और वोल्टेज के बीच कोई रिजल्ट डेराइफ किया और उस रिजल्ट का पूछेगा न की ग्राफ के थू कैसे हम इसको इंडिकेट करेंगे इस रिजल्ट को यह आपको बताना है कि वहाँ पर पोटेंशिल और इसके बीच जो जो भी है या आपक सबस्कुराओक के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसका उसके बीच और इलेक्ट्रिक करेंड्य कारेंड्य क्या होगा विछ जो इलेक्रिक फिल्टप रवारा था distance R के बीच E and R के बीच graph बनाईए R क्या होगा distance of the electric field ठीक है और यह E क्या होगा electric field generated तो इन सब के बीच आपको कहता है ना कि आप क्या किजे graph बनाईए तो यह graph आप इसी format से बनाओगे कि आप graph यहाँ से आपको यह standard graph याद करना होगा कि कौन सा relation कैसा आएगा तो आपको कैसा मिलेगा तो मान लीजे आगया लेट से ऐसा relation नहीं आता है मेरे को याद नहीं है result मान लीजे एक वैलू आ गया कि लॉग और तो आप जानते हो 2.732 होती है यानि कि बेस एक से ज़्यादा होता है इसका मतलब जो अभी वाला जो graph बनने जा रहा है न वैसा ही graph बन जाएगा लॉगरिद्मिक टाइप का graph आय समझ में गई तो यहां पर graph का idea आपको यहां से लेना है वहां से सिर्फ result derive करेंगे कि result कैसा आ रहा है ठीक है यहां से आप graph सिर्फ math से ही सिख के जाओगे और जैसा आपको relation दिखेगा जैसा result आएगा वैसा आप graph बता दोगे ठीक है चलिए इसका graph भी मैंने बोला कि यह वन कॉमा जीरो से पास करेगा तो लेट से यह हुआ वन हमारा यहां पर यह क्या हो गया यह वन हो गया वन हो गया तो यह भी हमारा वन कॉमा जीरो से पास करेगा क्रूप गया है जारी है है तो एक यह नीचे से स्टार्ट हुआ यह उपर से स्टार्ट कर देंगा कैसे इधर से इस पर ग्राफ बनाना बहुत मुश्किल टास्ट होता है कि यह ऐसे ऐसे करते करते कभी जीरो नहीं होगा इस तरह का ग्राफ चला जाएगा ठीक है तो यह आपका ग्राफ हुगा कि इसका कि लोगरिद्मिक फंक्शन जब बेस आपका क्या हो एक से ज्यादा हो कि बेस क्या हो एक से ज्यादा हो कि सभी को समझ में आया क्या चलिए तो देख रहे हैं यहां पर एक्स की वैलू को बढ़ा रहे हो आप तो वाई की वैलू बढ़ रही है यानि कि इसका जो ग्राफ अगर आपसे पूछ दिया जायल यह फॉर्मूला एक्जेक्ट होता नहीं है मैं ऐसा क्लिम नहीं कर रहा हूं कि मुझे यह रिजल्ट याद नहीं पड़ रहा है तो आपको समझना पड़ेगा कि यह ग्राफ ऐसा होगा गाई ठीक है वन कॉमा ज यहांसे मैं एक्स्पोनेंशियल फंक्षन का भी ग्राफ आपको ड्रॉक करके दिखा देता हूं देखि 진행 इंशियल फंक्षन और इसका ग्राफ मैंने बताया था कि लोनों क्या होते हैं दोनों लेक्ट थूसरे के रिसीप्रोंकल नहीं TRACIPPROCAL घ्राफ कभी भी Y equals to X line about symmetrical होते हैं यानि कि अगर यहां पर मैं एक मिरर रखूंगा कहां पर मैं अभी बता दे रहा हूं देखे अगर मुझे यह याद है तो मैं इसका ऐस्पोनेंसल पॉप बता सकता हूं अपको देखेंगे लेटोगे मैंने यहां पर एक लाइन y ù जानते हो कि औरीजिन से पास्ट करता है और इस तरह का G्राफ शक्राम क यह भाई शो्राफ हो गया है या अभी तो लाइन का ग्राफ आप लोगों ने 10 में याद पॉइंट रख रखे इस तरह चोड़ दीजे इसको मैं ग्राफ के सेक्शन में ही देखूंगा ग्राफ के सेक्शन में कुछ मैं आइडिया भी बताने वाला हूं जिसको आप थोड़ा सा यूज करके आप खुद से भी बनाना सीख ठीक है तो ग्राफ में ग्राफ को थोड़ा सा हम लोग डीटेल में देखेंगे वहां से कॉंसेप्ट क्लियर होने के बाद पिजिक्स में किसी भी तरह का ग्राफ आप खुद बखुद टीचर के ड्रॉ करने से पहले अब अपने कॉपी में ड्रॉ कर लोगे सो वेट फॉर क्लाश 10 में भले ही पढ़ा होगा कि एक्स की वैलू को रखते थे उसके कोर्रेस्पॉंडिंग वाई की वैलू निकालते थे और जितने भी पॉइंट्स था उसको हम इंडिकेट करके सभी पॉइंट को जॉइन कर देते थे यह मेथड आपने पढ़ा होगा बट वी विल न दो निक्स्क्रास में ग्राफ के सेक्शन में एक क्लास में नहीं हो पाएगा ऑविसली आई थिंग दो से तीन क्लासे तीन क्लासे मुझे मिल जाएगा तो बहुत डिटल में आपको ग्राफ बताऊंगा मैं ठीके गईज सो वेट फॉर देनिक्स क्लास कैसे पता चलेगा होगा इस में क्रीज करके बताइए इस में आप पूछना चाह रहे हो अरु के में आपको हेंडरीच कर दीजिए आपका नाम उपर आ जाएगा क्रिज कि आए हाँ कि बोलिए मतलब इस में यह इस वाले के लिए देखें यहां पर अगर इसके कॉए यहां पर कोई अगर पॉइंट भगा तो कौन सा पॉइंट होगा बता हूँ लेज से मैंने मोल दिया कि यहांपे 0, भाउन है ओसा बोल सकता हूं कि यहां पर 0 औरहरिए कि घrawामा कितना हो गया माइनस फाई हो गया इसके कोर्षप ideally यहां अब यहाँ पर फॉयेंट देखता हूं यहाँ पर कोरिस्पॉंट और यहां पर होगा यहां पर कोर्डिनेट जिसोंग बोलोगा यहां का कॉर्डिनेट कितना हो गया था अगर यहां का कॉर्डिनेट कुछ भी होगा लेट से मैंने बोला यहां का कॉर्डिनेट यहां का कॉर्डिनेट यहां का कॉर्डिनेट वाई के कॉर्रस्पॉर्णिंग देख रहे हैं कि माइनस 5 है एक्स के कॉर्रस्पॉर्णिंग ज से बड़ा quantity देख्व है और एकस का वन देखो तो आगे आ रहे हो अब mandar जी जी रो पॉइंटी वन से ऐगे पॉइंट क्या होगा यहां तर देखना होगा एस पॉइंट का तो मैं यह। बोलूँगा कि एक का कोडिनेट होगा यहां एक से ज्यादा होगा ग्रेटर डेन वन होगा प्लस मैं लिख दे और वाई का वैलू भी पॉजिटिव में होगा क्या होगा ना तो देख रहे हो वाई का वैलू निगेटिव से पॉजिटिव की और आ रहा है और यह कब हो रहा है जब हम एक्स को बढ़ाते जा रहे हैं बाता है समझ में क्रीश तो एक्स का यानि कि हाइट बढ़ना चाहिए ग्राफ का ग्राफ का हाइट बढ़ेगा तो मैं बोलूंगा कि मेरा ग्राफ का वैलू बढ़ते जा रहा है थीक है थोड़ा सा और हो सकता है कि ग्राफ में मैं यह 100% खुद से भी शूर नहीं हूं कि आपको ग्राफ में बहुत जादा कुछ 100% समझ में आया होगा लेकिन अगर आप 50% भी समझ रहा होगे तो मेरी लिए सफिसेंट है क्योंकि मुझे यह ग्राफ फिर से नहीं बताना पड़ेगा क्योंकि जैसे ग्राफ का कॉंसेट मैं आपको डील करूंगा यह खुद से खुद यह खुद बहुद है नेक्स्ट क्लास में बबाए एवरिवन जब 40 परसेंट चले कोई नहीं 40 परसेंट भी समझ में आया तो कोई इस्यू नहीं है विल डिसकर सेंट ग्राफ डिटेल